हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज हम जानेंगे आधार कार्ड को कैसे डाउनलोड करते हैं। दोस्तों आज के टाइम में आधार कार्ड एक इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है। अगर आपके पास फिजिकल आधार कार्ड नहीं है तो आप डाउनलोड करके प्रिंट कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं आधार कार्ड डाउनलोड करने का पूरा प्रोसेस। दोस्तों पहले ब्राउज़र में गेट आधार टाइप करके सर्च कीजिए, देन आधार का ऑफिशियल साइट आ जाएगा, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे भी है। देन ऐसा एक पेज आएगा, यहाँ पे आधार कार्ड रिलेटेड सभी सर्विसेज है। यहाँ पे डाउनलोड आधार का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। देन ऐसा एक पेज आएगा। दोस्तों यहाँ पे आधार कार्ड को डाउनलोड करने के लिए तीन ऑप्शन है। एक है Aadhaar number, then enrolment ID number and virtual ID number. अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आप आधार नंबर के थ्रू डाउनलोड कर सकते हैं एंड वर्चुअल आईडी के थ्रू भी आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है, यानी न्यू आधार के लिए अगर आप अप्लाई किए हैं तो आप enrollment id से आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। आधार कार्ड अप्लाई करने के बाद जो enrollment id मिलता है उससे आप आधार को डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे enrolment ID, enrolment date and time देके आप आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। और आप नॉर्मली आधार कार्ड नंबर के थ्रू आधार कार्ड को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे Aadhaar number and captcha code को देके सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक कीजिए। देन आपके Aadhaar card register mobile number पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी दे के वेरीफाई एंड डाउनलोड के ऊपर क्लिक कीजिए। अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है तो आप ई आधार को डाउनलोड नहीं कर सकते। ई आधार को यानी ऑनलाइन आधार कार्ड को डाउनलोड करने के लिए आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर होना जरूरी है। दोस्तों वेरीफाई एंड डाउनलोड के ऊपर क्लिक करने के बाद आपका आधार कार्ड डाउनलोड हो जाएगा पीडीएफ फॉर्मेट में। दोस्तों ये जो पीडीएफ डाउनलोड हुआ वो डायरेक्टली आपके मोबाइल के फाइल मैनेजर में जाके सेव रहेगा या ब्राउजर के डाउनलोड्स में भी आपको वो पीडीएफ मिल जाएगा। दोस्तों डाउनलोड हुआ ई आधार पासवर्ड प्रोटेक्ट होगा, इसलिए पासवर्ड देने के बाद ही वो पीडीएफ ओपन होगा। एंड यहाँ पे पासवर्ड है आपके नेम का first four letter then year of birth. जैसे अगर यहाँ पे नेम अनीस है एंड ईयर ऑफ बर्थ 1989 है तो पासवर्ड है A N I S one nine eight nine. ये जो ए एन आई एस है ये फुली कैपिटल है, तो आपके नेम का first four letter then year of birth. तो ऐसे पासवर्ड देने के बाद आपका ये आधार ओपन हो जाएगा। तो आपके नेम का जो फर्स्ट फोर लेटर है उसको दीजिए, देन ईयर ऑफ बर्थ को दीजिए, वो यहाँ पे वो पीडीएफ ओपन हो जाएगा। दोस्तों ये जो ऑनलाइन का ई आधार है ये फिजिकल कार्ड जैसा ही है, तो आप इसे प्रिंट करके कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों इस तरह आप ऑनलाइन आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा अपने comment पे बताइए एंड अच्छा लगे तो वहाँ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.